डिलिलो, बीजेपे, जात या कार्यावर्गा समावेशा लोग प्रधानि मोदी मार्ट रार्तुनारों लाइव लेचुता प्रेरख विश्वों के लिए आप सबको भी देशपर के कार करता हों को भी नद्याजी के माध्यम से सबका अभिनंदन करता हो साथियों कि आज मैं समस्त देश्वासियों की तरफ से संत शिरोमणी आचार्य स्री 108 पुझ्य विद्या सागर्जी महराज को स्रद्धा पुर्वक कि आधर पुर्वक कि नमन करते हुए स्रद्धा अंजली देटा हूं कि उनके समय लेखन कि समाधिस्त होने की सूचना मिलने के बाद कि उनके अन्युवाई शोक में हैं हम सभी शोक में हैं और मेरे लिए तो यह कि एक व्यक्तिकत च्छती जैसा है वर्षों तक मुझे व्यक्तिकत रुप से अनेक बार उनसे मिलने का कि उनकी दर्शन करने का उनके मार्दर्शन प्राप्ता करने का अवसर मिला है कुछी महीने पहले कि ऐसा ही मन कर गया था मेरे प्रवास कारकम को बदल करके बहुत सुबह सुबह में उनके पास पहुंच गया था तब पता नहीं था कि मैं दुबारा कि उनके कि दर्शन नहीं कर पहूंगा कि मेरा सभागे रहा है कि कि पिछले पचांस से भी ज्यादा वर्षों से कि मुझे देश के घणमान निया आध्यात्मिक मुर्तियों के निकट रहने का कि उनके आशिरवात पारने का अवसर रहा है और इसलिए मैं उस अध्यात्मिक जगत की उस शक्ति को भली पाती जानता हूं कि समझता हूं कि अनुभव करता हूं कि आपको सुरकर का अशिर होगा कि वे तो दिगंबर परंपरा से थे कि उनका जीवन कैसा होता है जानते हैं लेकिन शायद ही कोई ऐसी महत्वपुन घटना ऐसी नहीं होगी या मेरी तरब से कुछ महत्वपुन कि किसी काम में मेरा संबन्द आया हो 24 गंटे के भीतर भीतर उसका एनालिसिस करके मुझे उनका संदेश आता था इन्हें कितने जांगरुक थे और अपनी विराठ अध्यात्मिक आत्रा है और उसके बाद भी वो हम सब को हमेशा प्रेणा देते रहे हैं कि जीवन भर उतनी सम्मेता के साथ उनका लोगों को मिलना कि उन्होंने हमारे युवाओं को परंप्राओं से जोड़ा गरीबों तक सिक्षा और स्वास्त की सुविधाय को जाए कि उनका पुरा जीवन कि व्यक्त्य के लिए प्रेणा जसा है जिसने गरीबों और वन्चितों के लिए काम करने का संकल्प लिया है आज जब भारत प्रगति के पत्पर आगे बढ़ रहा है कि मुझे विश्वाथ है कि उनके सिध्धार्थ और उनका अशिर्वाथ कि ऐसे ही भारत भूमी को प्रेणा देता रहेंगे हैं कि साथियों कि पिछले दस वर्सों में भारत ने जो गत्ती हांसिल की है कि बड़े लक्षों को प्राप्त करने का जो होसला पाया है यह भूत्पुर्व है साथियों कि और इसले ने कि मैं कह रहा हूँ कि दुनिया का गाजे बाजे के साथ बोल रही है भारत ने आच हर छेत्र में जो उचाई हासिल कि उतने हर देश्पासी को एक बड़े संकल्प के साथ जोड़ दिया है और यह संकल्प है कि विक्षिद भारत का कि अब देश न छोटे सपने देख सकता है और देश न अब छोटे संकल्प ले सकता है कि सपने भी विराठ होंगे संकल्प भी विराठ होंगे और यह हमारा सपना भी है हम सब का संकल्प भी है कि हमें भारत को विक्सित बनाना है और इसमें अगले पांच वर्षों की बहुत बड़ी भूमिका होने जा रही है अगले पांच साल में भारत को पहले से भी कई गुना तेजी से काम करना है अगले पांच साल में हमें विक्सित भारत की तरफ एक लंबी छलांग लगानी है लेकिन भाई और बैनों सारे लक्षों की प्राप्ति के लिए पहली शर्त है सरकार में भाजपा की जोड़दार वापस ही आज विपस्के नेता भी एंडिये सरकार चार सो पार के नारे लगा रहे हैं और एंडिये को चार सो पार कराने के लिए भाजपा को कि तीन सो सत्तर का माइल्स्टोन पार करना ही होगा कि साथियों कई बार लोग मुझसे कहते हैं कि मुझे कहते रहते के अरे मोधी जी आपने इतना तो सब कर लिया जो बड़े-बड़े संकल्प में लिए वो तो पुरे कर लिए कि अब क्यों इतनी भागदरोड करने कि साथियों कि पुरा देश मानता है कि दस साल का बेदा कारकाल और पचीश करोड़ लोगों को गरीवी से बाहर निकालना यह सामान्य उपलब दिन नहीं कि पुरा देश मानता है कि हमने देश को महागोटालों और आतंकी हमलों के खौप से मुक्ति दिलाई है कि पुरा देश मानता है कि हमने गरीब और मिडल कास का जीवन कि बहतर करने का प्यास किया है कि लेकिन जो लोग सोचते हैं यह बहुत हो गया कि ऐसा सोचने वालों को मैं एक पुरानी गटना जुरूर बताना चाहूंगा एक बार एक बहुत बड़े नेता है कि मुझे मिले अब प्रधान मंत्री पर के दूसरे कारखात पर बोले मोदी जी प्रधान मंत्री बनना बहुत बड़ी बात है बन गए कि आपने इतने दसरतों संगठम का भी काम कर लिया मुख्यमंति के रुप में भी इतना लंबा समय रहे चुके प्रधान मंत्री में भी दूबारा आ गए अब इतना काम कि पाल लिया है अब तो थोड़ा बैठो अराम करो बहुत कर लिया है यह उन्होंने मुझे कहा था कि उनकी भोगाउना राजनीति के पुराने अनुभवों से थी लेकिन साथियों है हम राजनीति के लिए नहीं राश्ट्र नीति के लिए निकले है हम तो चत्रपती सिवाजी महाराद को मानने वाले लोग है जब छत्रपती सिवाजी महारात का राजा बेशेक हुआ तो उन्हों ने यह नहीं किया कि अब तो छत्रपती बन गए सब्ता मिल गए तो चलो उसका आनूंदलो उन्होंने अपना मीशन जारी रखा कि ऐसे ही उनसे प्रेणा लेकर के मैं अपने सूख भैभव के लिए जीने वाला व्यक्ति नहीं हूँ कि मैं बीजेपी सरकार का तीसरा टम सत्ता भोग के लिए नहीं मांग रहा हूं कि मैं राश का संकल्प लेकर निकला हुआ वेखती हूं है अगर मैं अपने घर की चिंता करता है तो आज करणों गरीबों के करता